है आपका स्वागत है। मैं Rizwan Parmar, artist, business consultant और टीम डॉक्टर विवेक बिंद्रा, बड़ा बिजनेस। आज आपके लिए एक सीरीज़ लेकर आया हूँ। आपको सीरीज़ बहुत पसंद है, मुझे भी बहुत पसंद है, लेकिन वो सीरीज़ जो आपको एक प्रोफेशनल इंसान बना दे, जैसे ये Corporate Etiquettes. ये सीरीज़ आपको एक प्रोफेशनल इंसान बना देगी। Will Rogers ने बड़ा ही खूब कहा है, you never get a second chance to make a first impression. इस सीरीज में आपको ये बताऊंगा कि ग्रीटिंग्स और इंट्रोडक्शन के एटिकेट्स क्या हैं, कहाँ पर इनकी ज़रूरत पड़ती है। यानी जब आप किसी से मिलते हैं, जब आप किसी से अपना पहली बार मुलाकात करते हैं, तो अपने बारे में जब बताते हैं तो आपके हाव भाव, आपका बिहेवियर क्या होना चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको इस सीरीज़ में पता चल जाएगी। आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आप कैसे मास्टर कर सकते हैं Art Of Self Introduction की, यानी कि कैसे आपको Self Introduction देना चाहिए, किन फ्रेजेस का इस्तेमाल करना चाहिए, किन शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए। दूसरी चीज़, जब आप किसी और को इंट्रोडक्शन कराते हैं किसी और से, तब आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, वो भी आपको इस सीरीज सीरीज़ में पता चल जाएगी। तीसरी बात और बहुत ही अहम चीज़, जब आप किसी को अपना बिजनेस कार्ड देते हो तो किस तरीके से देना चाहिए, उसके भी एटिकेट्स हैं, उसके भी कुछ रूल्स और रेगुलेशंस हैं, उसके भी तौर तरीके हैं। तो बिजनेस कार्ड जैसी पावरफुल चीज़ को जब आप किसी को देते हो तब आपको किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए, वो भी आपको इस सीरीज़ में पता चल जाएगी। और चौथी बात, कैसे आप मास्टर कर सकते हैं द आर्ट ऑफ हैंडशेक। शुरुआत करते हैं पहले लेसन से, the art of self introduction. The way you greet someone determines how they will welcome you. मतलब कि जिस तरीके से आप किसी और को ग्रीट करोगे उसी तरीके से वो आपको welcome करेगा। कॉर्पोरेट लाइफ में आपने सुना ही होगा, देखा ही होगा और आप जानते भी होंगे कि जब इंटरव्यू फर्स्ट टाइम जब कोई देने जाता है तो अक्सर वो नर्वस हो जाते हैं अपना Self Introduction देने के टाइम। और इस नतीजा क्या होता है इसका कि वो अपने इंटरव्यू में फेल हो जाते हैं। देखो, Self Introduction की मास्टरी करने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि आपको Self Introduction की ज़रूरत कहाँ पे पड़ती है। इंटरव्यू देने के वक्त इंटरव्यू देने के वक्त इसकी ज़रूरत पड़ती है, या आपने कोई नई कंपनी ज्वाइन कर ली है तो वहाँ पर अपने नए नए लोगों से मिलेंगे तो वहाँ पर आपको Self Introduction की ज़रूरत पड़ेगी। जब बिजनेस प्रेजेंटेशन देने की बारी है तब आपको Self Introduction देने की ज़रूरत पड़ती है।
कोई प्रोफेशनल या कोई बिजनेस गैदरिंग या कोई कैजुअल गैदरिंग जब हम करते हैं तब वहाँ पर सेल्फ इंट्रोडक्शन की ज़रूरत पड़ती है। कई बार नेटवर्किंग के टाइम पर भी सेल्फ इंट्रोडक्शन की ज़रूरत पड़ती है और कई बार सोशल गैदरिंग के टाइम पर भी आपको सेल्फ इंट्रोडक्शन की ज़रूरत पड़ती है। तो अब हम ये जान लेते हैं कि सेल्फ इंट्रोडक्शन कैसे देना चाहिए। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल बता देता हूँ कि आप किस तरीके से बोलेंगे और क्या बोलेंगे। मनोज जी नए ज्वाइन हुए हैं अकाउंट्स टीम में और वहां पर उनसे मुलाकात करने के लिए मनीष जी आते हैं, तो किस तरीके से अपना इंट्रोडक्शन देंगे वो देखते हैं। हेलो मनोज जी, मेरा नाम मनीष है, मैं सेल्स डिपार्टमेंट में काम करता हूँ। मैं इसी बिल्डिंग में थर्ड फ्लोर पर काम करता हूँ और मैं अकाउंटिंग टीम से काफ़ी कनेक्टेड हूँ। तो जब भी आपको सेल्स टीम से बात करनी हो या कुछ जानना हो तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। देखा, ये कितना सिंपल था और पहले ही मुलाकात में, पहले ही कन्वर्जेशन में, पहली ही लाइंस में, कुछ फ्रेजेस में सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी मनीष मनोज जी को। अब किस तरीके से बोलना चाहिए वो बता देता हूँ। जब आप किसी को फर्स्ट टाइम मिलने जा रहे हैं, इंट्रोडक्शन देने जा रहे हैं, तो आप एक स्माइल के साथ अपना नाम बोलिए। एक स्माइल के साथ गुड मॉर्निंग, हाय, हेलो, कुछ इन, इस तरीके से वर्ड इस्तेमाल करके आप जो है कन्वर्सेशन स्टार्ट कीजिए। ये छोटे से स्टेप के लिए आपको बहुत ही डेयरिंग बाज होना या बहुत ही एटीट्यूड वाला होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही सिंपल है, इसको अच्छे तरीके से यूज़ कीजिए और एक स्माइल के साथ। एक बहुत ही फेमस कोट है, a smile is a curve that sets everything straight. मतलब एक मुस्कुराहट टेढ़ी चीज़ों को भी सीधा कर दिया करता है। बात अगर प्रोफेशनल एनवायरनमेंट की करें, जैसे कॉर्पोरेट लाइफ के लिए, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, first point, talk about who you are and what you do. देखो, प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में ये बहुत ज़रूरी है कि आप कौन हो ये भी बताओ और आप क्या करते हो ये भी बताओ। दूसरा है मेक it relevant. देखो, आलतू फालतू बातें तो वैसे भी आपको करनी ही नहीं चाहिए जब आप किसी से पहली मुलाकात कर रहे हैं। हाय, मेरा नाम मनीष है, मेरी बीवी के साथ थोड़ा झगड़ा हो गया मेरे साथ, तो जो है वो मायके चली गई है, तो दो दिन से बिना नाश्ते के ऑफिस में आ रहा हूँ। ऐसी सारी चीज़ें इर्रेलेवेंट है, इसको बोलने की ज़रूरत भी नहीं है। तो क्यों उतनी ही बात करो जितनी कि आपके और आप जिनसे बात कर रहे हो उनके काम की हो। That's it. तीसरा है टॉक अबाउट योर कॉन्ट्रीब्यूशन. देखो, इसका मतलब क्या है कि वही बातें कहो जो आप कर सकते हो। कई लोगों की आदत होती है कि बहुत बड़ी-बड़ी बातें कर देते हैं, मैं ये कर सकता हूँ, मैं वो कर सकता हूँ, मैं ऐसा, मैं वैसा, लेकिन जब करने की बारी आती है तो टाइटा फिश।
ये नहीं होना चाहिए। आप वही बातें करो जो आप कर सकते हो, क्योंकि इन लोगों से अक्सर जो लोग होते हैं बहुत जल्दी निराश हो जाते हैं जब वो अपना काम पूरा नहीं कर पाते। तो, तो ख्याल रखें इस बात का। चौथी चीज, गो बियॉन्ड योर टाइटल। इसका मतलब क्या है? कई बार ना हमारे जो टाइटल होता है ना, जॉब के टाइटल, हमारा डेजिग्नेशन, या हम क्लर्क हैं, मैनेजर हैं, ये जो हमारे काम को डिफाइन नहीं कर पाता अच्छे से। तो जब भी आप किसी से फर्स्ट टाइम मिलते हैं, अपना इंट्रोडक्शन देते हैं, तो अपने जॉब के टाइटल के साथ साथ आपके वर्क रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, आप क्या करते हैं वो भी ज़रूर बताएं। थोड़ा सा उसको इलेबोरेट करके बताएं ताकि सामने वाले को अच्छे से पता भी चल जाए कि आप कौन हैं और आपका काम क्या है, वो भी उसको बहुत अच्छे से पता चल जाए। इसके बाद आता है फ्रेजेस। आपकी ओपनिंग लाइन बहुत मैटर करती है। जैसे आप क्या बोल सकते हो कि hi, hello, good morning, how have you been, आप कैसे हैं। शुरुआत में अगर आप इन फ्रेजेस को इस्तेमाल करते हो तो एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है और आप एक केयरिंग पर्सनैलिटी सामने वाले को लगते हो। आप ये भी बोल सकते हैं nice to meet you, glad to meet you. जब आप ये बोलते हो कि आप उनसे मिलकर बड़े खुश हुए तो सामने वाले इंसान को भी इच्छा होती है कि वो आपसे बात करे। तो अब आपने ये जान लिया कि इंट्रोडक्शन करते वक्त आप क्या बोलेंगे, किस तरीके से बोलेंगे। और भी ढेर सारे तरीके हैं अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन देने के, इसमें मास्टर होने के। अगर सचमुच में आप मास्टर होना चाहते हो प्रोफेशनलिज्म में तो नीचे कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप उस पर कॉल करके पूछो कि भाई मैं कैसे मास्टर बन पाऊंगा और मैं कैसे एक प्रोफेशनल बन पाऊंगा। अगले पॉइंट्स नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। जब तक के लिए आप जो है इन पॉइंट्स को इस्तेमाल कीजिए अपनी लाइफ में। शुरू कर दो इस्तेमाल करना, क्योंकि जब तक आप शुरू नहीं करते, इंप्लीमेंट नहीं करते, तो इस नॉलेज का इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। अप्लाइड नॉलेज इज पावर, खाली नॉलेज नहीं। कमेंट करके बताओ कि आप इनमें से किन चीज़ों का आप इस्तेमाल करेंगे, किन चीज़ों का आप यूज़ करेंगे, किन चीज़ों पर आप इम्प्लीमेंट करेंगे। अगर ये वीडियो आपको अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब तो आपने अब तक कर ही लिया होगा, लेकिन अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आपसे जल्द मिलूंगा अगले वीडियो में।